Hello everyone, welcome to the channel again. So कल हमने ज्योग्राफी की वीडियो जेनिक्स के स्टूडेंट्स के लिए अपलोड की थी। सो, बच्चों को शायद पसंद भी आई होगी and thank you for your support. So कुछ बच्चों के कमेंट्स आए थे कि इंग्लिश की वीडियो भी अपलोड करो। सो, आज हम इंग्लिश की वीडियो लेके आए हैं। इसमें हम तीन चैप्टर्स इंग्लिश के uh, जो है डिस्कस करने वाले हैं। द हाईवे मैन जो अल्फ्रेड नॉयस ने लिखी है, रस्किन बॉन्ड की sounds I like to hear and Elder Edgar Allan Poe की द टेल टेल हार्ट। सो ये तीन चैप्टर्स हम इसमें डिस्कस करेंगे। So without wasting our time हम हाईवे मैन से स्टार्ट करते हैं। द हाईवे मैन एक बलाड है। Ballad is a form of poem जिसमें हम स्टोरी वर्सेस में बताते हैं। ये अल्फ्रेड नॉयस ने लिखी है एक बलाड जिसमें ये पोइम ऐसी पोइम जिसमें ट्रू लव को ग्लोरीफाई किया हुआ है। मतलब इसमें बताते हैं कि जो वो लवर्स का सोशल स्टेटस है वो उनके अगर लव ट्रू हो तो उसमें सोशल स्टेटस मैटर नहीं करता है। सो, जो हाईवे मैन है मोस्ट पॉपुलर पोइम है अल्फ्रेड की और वेल नोन बलाड उसके जो इंग्लिश पोइट्री उनमें से एक है। उसकी जो नरेटिव स्किल है सॉरी अल्फ्रेड की, वो इसमें अपने बेस्ट में दिखती है। सो, जो प्रोटैगनिस्ट है इस पोइम का वो हाईवे मैन है जो कि एक रॉबर है। वो एक इन कीपर की डॉटर जिसका नाम बेस है उससे प्यार करता है, बेस भी उससे प्यार करती है। उनका जो प्योर है लव है वो पूरा प्योर है विदाउट एनी सेल्फिश मोटिव। उसमें कोई भी सेल्फिश मोटिव उनका नहीं है। जो स्पीकर है पोइम का, सबसे पहले उसने इन्वायरमेंट जो उस उस टाइम का जो इन्वायरमेंट है उसके उसके बारे में डिस्कस किया हो तो सबसे पहले उसने विंड को टॉरेंट ऑफ डार्कनेस से जो कंपेयर किया है। टॉरेंट होता है एक ब्लैक स्ट्रीम, जो torrent is like a black stream और रिवर। सो जो मतलब जो विंड है वो काफ़ी तेज़ चल रही है, so it is compare to torrent of darkness. उसके बाद उसने मून को एक गोस्टली गैलन के साथ कंपेयर किया है। Galleon is a huge old ship हम जो कि स्पेनिश में पहले पहले यूज़ होती थी गोल्ड को कैरी करने के लिए। सो गोस्टली गैलन के साथ जो मून को है कंपेयर किया गया है। सो मून को ना जब मेटाफरिकली यूज़ किया है एक शिप की तरह जो स्काई में सेल करे, तो ऑब्वियसली जो स्काई है वो उसको एज अ सी जो है वो उन्होंने इमेजिन किया है। सो जो मून है वो स्काई में जैसे किसी सी में शिप सेल करती है, ऐसे ही स्काई में मून सेल कर रहा है। सो ये दोनों इस तरह से यूज़ हुए हैं। उसके बाद अब मून है, विंड चल रही है, डार्कनेस है, तो ऑब्वियसली नाइट, ऑब्वियसली बात है कि नाइट का सीन है, तो वो काफ़ी गुड सेटिंग है एक सैड फिटिंग और ट्रेजिक स्टोरी का। अब स्पीकर क्या आता है रोड को, जो कि एक मेजर लोकेशन है पोइम में, उसके बारे में हमें बताता है। डार्क विंडी नाइट है, रोड काफ़ी ब्राइट और वाइट शाइन कर रहा है और एक लाइट की थिन स्ट्रिप जैसा वो लग रहा है। सो इसलिए उसको रिबन ऑफ मूनलाइट उन्होंने बोला है। जो ब्राइट रोड है वो ग्रासी फील्ड्स के बीच में से रन कर रहा है, मतलब ग्रासी फील्ड्स के बीच से है, और जो नाइट है मूनलाइट है वो जो फील्ड्स हैं ग्रास की फील्ड्स हैं उनको एक पर्पल लुक दे रहा है।
सो, अब क्या होता है ये जो हमारा स्पीकर है पोइट उसने हाईवे जो भी वहाँ का इन्वायरमेंट है विंड चल रही है जो मून है उसको गैलन के साथ कंपेयर कर दिया। जो गैलन क्या हो गई एक ओल्ड ह्यूज शिप सो उसके साथ कंपेयर कर दिया। स्काई सी हो गया तो जो मून है वो एक शिप की तरह जैसे शिप सी में सेल करता है वैसे मून जो है वो स्काई में सेल कर रहा है। उसके बाद जो रोड है उसको एक रिब रिबन ऑफ़ मूनलाइट बोल दिया और नाइट और मूनलाइट जो है वो जो ग्रासेस ग्रास फ़ील्ड है उन सभी को एक पर्पल कलर दे रहे हैं। सो ये हम हमने इन्वायरमेंट की बात कर ली। अब हम अब क्या होता है कि हाईवे मैन की एंट्री होती है जो कि मेन करेक्टर है जो लव एंड सेक्रीफाइस की स्टोरी है जो इस पोइम में बताई गई उसका मेन करेक्टर है। सो, जो है वो राइड कर रहा है कहाँ इन की तरफ़ जा रहा है जहाँ पे उसकी जो लवर है बेस है उसका वेट कर रही है। सो, इसमें एक रिपीटिव रिदम यूज़ की गई है राइडिंग राइडिंग एंड राइडिंग जो कि एम्फसाइज करती है कि उसमें कितनी अर्ज सेंस ऑफ़ कितनी अर्जेंसी मतलब उसको कितनी जल्दी है कि वो जल्दी से अपनी डेस्टिनेशन में पहुँचे। मतलब उसकी डेस्टिनेशन क्या है? बेस है जिस जो उसका वेट कर रही है। सो, उसमें कितनी अर्जेंट अर्जिंग है कि वो जल्दी से जल्दी जितना जल्दी हो सकता है जल्दी अपनी डेस्टिनेशन में पहुँचे और बेस से मिले। सो, जो स्टोरी है उसमें क्या होता है हाईवेमैन अब उसका जो हाईवेमैन का उसका अटायर बताया गया है वो उसकी कैसी लुक है क्या उसने पहना है क्या है उसके बारे में बताया गया। तो सबसे पहले उसने एक फ्रेंच हैट पहनी हुई है फिर एक बंच ऑफ़ लेसेस जो है वो उसके जो शर्ट का टॉप है उसमें टक इन है उसका कोट है जो वेलवेट का बना हुआ है डीप रेड वाइन कलर का जो उसका कोट वेलवेट का जो है उसके बाद जो उसकी पैंट्स हैं वो मतलब वो डो है मेड ऑफ़ डो स्किन है उसके बाद जो उसके ब्रिचेस हैं वो बहुत ही सॉफ्ट लेदर से डियर हाइड से बने हुए हैं। ब्रिचेस काफ़ी टाइट हैं जिससे कोई रिंकल्स नहीं है हाई थाई उसने बूट्स पहने हुए हैं। सो, और उसके पास एक स्वॉर्ड भी है जो कि एक ज्वेल की तरह शाइन करी है। सो ओवरऑल अगर हम बात करें शॉर्ट में हम बोलें तो बहुत काफ़ी क्वाइट फैंसीफुली वो ड्रेस्ड अप था और एक ज्वेल की तरह वो चमक रहा था। सो, ये हमने बात कर ली कि हाईवे मैन क्या कैसा लग रहा था एंड क्या उसका मतलब कैसा वो लग रहा था और इन्वायरमेंट की भी हमने बात कर ली। अब क्या होता है हाईवे मैन इन को इनके जो कोर्टयार्ड है वहाँ पहुँच जाता है और काफ़ी नॉइज़ क्रिएट करता है। हमने शू टैप टैप जब हम मतलब अपने शूज़ को टैप टैप करते हैं तो आवाज़ होती है ना तो दैट वो क्रिएट करता है। सो उसके बाद वो क्या होता है जितनी भी वहाँ पे डो विंडोज़ होती है उन सभी पे अपने स्वॉर्ड से टैप करता है। ये इंश्योर करने के लिए कि जो सारी जो विंडोज़ शॉप्स हैं वो सारी लॉक्ड हो चुकी हैं और उसकी जो टैपिंग होती है शटर पे वो विदाउट एनी रिस्पॉन्स आती है क्योंकि वो सारी लॉक हो जा होगी हो हो चुकी होती हैं। सो, उसके बाद क्या होता है वो एक विसल ट्यून करता है एक विंडो की तरफ़ वो किसके लिए होती है? लैंडलॉर्ड की जो डॉटर थी या इनकीपर की जो सॉरी जो लैंडलॉर्ड था उसकी डॉटर बेस थी जो हाईवे मैन के लिए अपने लवर के लिए वेट कर रही है वो विसल उसके लिए थी।
सो uh, वो मतलब उसको कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता फर्स्ट विसल का फिर वो अगेन विसल करता है इस बार बेस जो वो शो होती है। उसने एक मतलब ने जो लॉन्ग उसके ब्लैक हेयर्स है उसमें एक रेड लव नॉट जो उसने प्लेट की होती है। काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल इसमें बताया गया कि जो बेस थी बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल थी उसकी ब्लैक आइज़ लॉन्ग हेयर को भी काफ़ी ज़्यादा डिस्क्राइब स्पीकर ने किया हुआ है। सो, जो लव नॉट थी बेस की ब्रेड में वो जो उसके ट्रू और पैशनेट लव है हाईवे मैन के लिए उसको जो सिंबलाइज करती है। जनरली जो लव और पैशन से ही वो रेड कलर जो नॉट है वो एसोसिएट करती है और उसके अलावा वो ब्लड से भी एसोसिएटेड है। जो डार्क है डार्क इन में हमें फिर धीरे से दरवाज़े की आवाज़ या डोर गेट होता है जो स्टेबल का उसकी आवाज़ सुनाई देती है। तो ऐसा लगता है कि जो कोई है जो उनकी बातें छुप कर सुन रहा होता है। सो वो कौन था? टिम था जो कि ऑस्टलर था। ऑस्टलर जो स्टेबल का जो जो होता है हॉर्स का जो कीपर होता है जो केयर टेकर होता है उसको हम ऑस्टलर बोलते हैं। तो टिम था वो। काफ़ी पेल लुकिंग फेस था उसका आइज़ भी इंसेन लाइक इंसेन थी हेयर्स जैसे जैसे ओल्ड फ़ूड या सब्सटेंस पे जब वो किसी वार्म वेट एयर में रह जाता तो उस पर जो सॉफ्ट ग्रे या ब्लैक कलर का सब्सटेंस हो उस तरह का उसके हेयर्स थे। और जो टिम था वो भी बेस से प्यार करता था। इंस्पाइट उसको फैक्ट पता था कि उसको उसका बेस का प्यार मिलने के बहुत कम चांसेस है क्योंकि वो हाईवे मैन से प्यार करती है और हाईवे मैन बेस से प्यार करता है। सो लेकिन वो फिर भी जो बेस था उससे प्यार करता था। सो एक डम डॉग की तरह वो चुपचाप बिना कोई आवाज़ किए हाईवे मैन और बेस की बातें सुनते हैं। तो बहुत देर उनकी बातें करने के बाद जो जो टिम होता है वो सुनता है कि वो जो उस हाईवे मैन होता है वो किस उसको बोलता है बेस को बोलता है कि मुझे किस दो my sweet heart तो तो इससे पहले कि मैं यहाँ से चले जाऊँ मुझे वापस जाना है उसको रॉबरी करने जाना होता है उस नाइट एंड वो उसको प्रॉमिस करता है कि वो सुबह तक वापस आ जाएगा उसके लिए गोल्ड भी लेके आएगा। लेकिन वो उसको वार्न करता है कि हो सकता है कि सोल्जर मुझे चेज़ करें मुझे पूरा दिन परेशान करें तो उस केस में वो उसके लिए रात को वेट रात तक वेट करे और वो प्रॉमिस करता है कुछ भी हो जाएगा जैसे मर्ज़ी कंडीशन होंगी कुछ भी सर्कमस्टांसेस होंगे वो उससे मिलने ज़रूर आएगा। सो, इस तरह से वो उसको गुड बाय बोल के वहाँ से चला जाता है। सो, जो टिम होता है वो उनकी सारी बातें सुन रहा होता है। सो, वो प्रॉमिस जो हाईवे मैन है उसने प्रॉमिस किया होता है कि वो शाम तक वापस आ मतलब सुबह तक वापस आ जाएगा। तो जो बेस होती है वो उसका वेट कर रही होती है बट वो सुबह भी नहीं आता है। दोपहर हो जाती है दोपहर को नहीं अब सूरज डूबने को आया होता है लेकिन हाईवे मैन का कोई पता नहीं होता है। सो वो जो बेस होती है वो उसका वेट कर रही होती है एंड रोड पे देख रही होती है तो अचानक उससे सरप्राइज़ एक उसके साथ होता है कि हाईवे मैन तो नहीं आया बट ब्रिटिश सोल्जर्स का एक ट्रूप जो है वो इनकी तरफ़ आ रहा था। जो सोल्जर्स थे उस दिन जो किंग था वो आ रहे होते हैं क्यों? हाईवे मैन के लिए हाईवे मैन को अरेस्ट करने के लिए।
हालाँकि जो किंग जॉर्ज के जो सोल्जर्स थे वो लॉ को रिप्रेजेंट करते बट उनका जो बिहेवियर था काफ़ी ज़्यादा स्टूपिड था। उन्होंने काफ़ी रॉन्ग थिंग्स और रॉन्ग बिहेवियर किया है इनमें आकर। जैसे सबसे पहले उन्होंने बिना इनकीपर जो बेस के फादर थे उनसे बिना पूछे उनकी ड्रिंक्स पी ली। उसके बाद उस उससे भी ज़्यादा वर्स्ट थिंग जो उन्होंने की कि जो बेस थी उनको उन्होंने उन्होंने बेस को बाँध दिया। से ठीक है, उससे पता चलता है कि वो कितने ज़्यादा इल बिहेवियर वाले थे, उन्होंने बिल्कुल अच्छा बिहेव नहीं किया। फिर वो क्या करते हैं कि उनमें से जो दो सोल्जर्स होते हैं वो विंडो के पीछे अपने जो गन्स लेके वो छुप जाते हैं और हाईवे मैन का वेट करते हैं क्योंकि उनको पता ही होता है कि वो बेस से मिलने आएगा। सो वो हाईवे मैन का वेट करते हैं और अपनी गन्स रेडी रखते हैं कि जैसे ही वो उनको दिखेगा वो उसको शूट कर देंगे। तो जो बेस होता है उसको भी रोड दिख रहा होता है विंडो से, बट क्या होता है कि इसको सोल्जर्स ने बाँध दिया होता है। इसलिए स्पीकर बोलता है कि जो hell at one dark window था, सो मतलब कि वो जो बेस थी वो एक तरह की रियली ना हेल थी। उसके जो क्रुएल्टी और उसको पेन जो उस टाइम फील हो रहा है उसके साथ साथ वो हेल्पलेस नेस भी थी, मतलब उसको ना कोई हेल्प कर सकता था और वो काफ़ी ज़्यादा पेन में भी थी और श्योर बहुत ज़्यादा हॉरिबल सिचुएशन में उस टाइम बेस थी। सो, लेकिन वो रोड पे देख सकती थी कि जो उसका लवर है हाईवे मैन वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। सो, जो सोल्जर होते हैं वो उन्होंने उसको बाँध दिया होता है, उसका मजाक भी वो ले रहे होते हैं, जैसे कि मतलब काफ़ी रॉन्ग बिहेव उन्होंने किया। सो उसके ऊपर वो जोक्स बनाते हैं एंड उसको जो गन होती है, गन बैरल उसकी जो उसकी तरफ पॉइंट कर देते हैं कि इसलिए बेस को डराने के लिए एंड उसके ऊपर वो नज़र भी रख रहे होते हैं। सो फिर क्या होता है कि जो मतलब उसके साथ वो काफ़ी ज़्यादा इल बिहेव करते हैं। सो लेकिन जो उस टाइम जो बेस होती है उसके माइंड में क्या चल रहा होता है, हाईवे मैन के बारे में चल रहा होता है कि वो कैसे उसको उनसे बचाए। सो और उसको प्रॉमिस भी याद होता है कि जो उसने कहा था, हाईवे मैन ने कहा था कि अगर मतलब सोल्जर्स ने उसको वो किया तो वो शाम तक वापस आएगा। जैसे टाइम ये था शाम आ रही थी तो उसको वो याद आ रहा था। सो ये जो ये जो मतलब ये लाइन्स हैं या स्टैंजा जिसमें से ये एक एक्शन मूवी की तरह है। जो बैस बैड सोल्जर्स हैं किंग के, उन्होंने बेस को टाई अप कर लिया है। फिर वो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करती है अपने आप को छुड़ाने के लिए, बट इम्पॉसिबल लगता है। लेकिन वो क्या होता है कि फाइनली जो उसके हाथ होते हैं वो स्लिप कर लेते हैं, रोप में से छूट जाती है। बट वो वहाँ से भागने की एक्चुअली जो वो ट्राई कर रही है वो भागने के लिए नहीं कर रही थी, उसने जस्ट वो जो गन का ट्रिगर था वो उस वो चाहती कि वो ट्रिगर उसके हाथ में आ जाए। सो, जो उसकी जो स्ट्रगल थी, हार्ड स्ट्रगल जो उसने की, वो मतलब फाइनली वो सक्सेसफुल हो जाती है इसमें। बट क्या होता है मतलब पहले वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करती है, वो नहीं पहुँच पाती, बट लास्ट में मिड नाइट में वो ट्रिगर को टच कर लेती है। जो बेस की फिंगर्स होती हैं वो ट्रिगर पे टच हो रही होती हैं। सो उसके बाद उसको ज़्यादा स्ट्रगल नहीं करता, वो अटेंशन में आ जाती है। जो उस फिर क्या होता है कि उसको ऐसा लग रहा होता है हमें कि उसके माइंड में जो कुछ प्लान चल रहा है कि लेकिन हमें पता नहीं है वो एक्चुअली में करना क्या चाहती है। लेकिन वो नहीं चाहती कि सोल्जर्स को पता चले कि उसका हाथ खुल गए हैं या उसके हाथ ट्रिगर तक पहुँच गए। सो वो जैसे सोल्जर्स ने उसको बांधा वैसे ही हेल्पलेस एंड मोशनलेस वो वैसे ही बैठी रहती है। फिर क्या होता है कि और हमारे पास इसके अलावा हम मतलब हमें नहीं पता कि वो क्या करने वाली है, उसके माइंड में क्या चल रहा है तो हम सिर्फ रोड करते हैं। जो रोड होता है वो एम्प्टी होता है, मूनलाइट में बिल्कुल खाली होता है, कोई नहीं वहाँ पे। जो बेस मतलब बेस उस टाइम बहुत ज़्यादा डर रही होती है, उसके मतलब सोच रही होती है अपने उसके बारे में, अपने लवर के बारे में, हाईवे मैन के बारे में। सो उसको ना बहुत ज़ोर ज़ोर से मतलब उसके दिल की आवाज़ सुनाई तो उसको ऐसा लगता है कि हाईवे मैन आ रहा है बट वो एक्चुअली क्या था कि बस के हार्ट की आवाज़ थी जो उनको जो जो उसको अपने रॉब जो हॉर्स के हूव्स की तरह उसको सुनाई दे रही थी। तो लेकिन क्या होता है कि नेक्स्ट में जो होता है जो हॉर्स के हूव्स की आवाज़ होती है वो बढ़ती जाती है, रिपीट होती जाती है, स्टेडली रिपीटिंग, सो वो बढ़ती जाती है। इसका मतलब होता है कि हाईवे मैन आ रहा होता है और ये बिल्कुल भी अच्छी न्यूज़ नहीं थी कि क्योंकि क्या हमें पता था, क्लियर था कि अगर सोल्जर्स ने वो साउंड सुन ली जो भी हॉर्स के हॉर्स के हूव्स की, उसके पैरों की टक टक की आवाज़ थी, अगर वो सुन ली तो डेफिनेटली वे वो उसको शूट कर देंगे, उसको मार देंगे। और क्योंकि वो डीफ नहीं थे, बहरे नहीं थे, तो ऑब्वियसली वो सुनेंगे और जैसे ही उनको पता चलेगा तो वो उसका मर्डर करने के लिए अपने गन्स लेके रेडी हो जाएँगे। तो इधर जो है जो हूव्स की आवाज़ है वो बढ़ती जा रही है क्योंकि वो आ रहा था, वो जैसे जैसे पास आता है वैसे वैसे जो आवाज़ बढ़ती है और जो बेस का फेस होता है वो शाइन कर रहा होता है डार्कनेस में। तो हम अब वो तो सोल्जर्स के पास है, ऊपर से हाईवे मैन भी आ रहा है, अब हम हम ये सोच रहे हैं कि भाई वो शाइन क्यों कर रही है, उसको मतलब ऐसे क्या है, तो आ, क्या होता है फिर अब यहाँ पे वो जो एक जो हमने सोचा नहीं होता है ऐसा कुछ होता है कि वो क्या करती है, अपनी आँखें खोलती है, एक लॉन्ग ब्रेथ लेती है और ट्रिगर दबा के खुद को शूट कर लेती है। इससे क्या होता है कि वो अपने लवर को वार्न करती है कि जो सोल्जर्स हैं उसके लिए वेट कर रहे हैं वो, और उसके जो लाइफ है उसको सेव करने का ट्राई करती है, एक बहुत बड़ा सेक्रीफाइस करती है। तो इसलिए कहा गया था कि जो इनका लव था बेस को और हाईवे मैन का बिल्कुल प्योर था, without without any self motive. तो यहाँ पे जब हाईवे मैन होता है वो जैसे ही उसकी गन शूट की आवाज़ सुनता है तो वो वॉर्न हो जाता है और जहाँ से वो आ रहा है वहीं से वो यू टर्न लेके बैक हो जाता है। उसको पता चल जाता है कि उसके लिए वार्निंग थी, बट उसको ये नहीं पता चल रहा है कि वापस तो चला गया, बट उसको ये नहीं पता चला कि वो मतलब किस किसने उसको वार्न किया, कैसे किया, तो वो उसके दिमाग में वो चल रहा होता है। उसका जो फेस होता है वो ग्रे हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है जब उसको पता चलता है कि उसकी जो लवर थी, बेस्ट थी, उसने उसको बचाने के लिए अपनी जान दे दी, जो।
जो क्रूअल सोल्जर्स थे उनसे बचाने के लिए उसने अपनी जान दे दी तो उसको काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होता है। क्या बोलते हैं, जब उसको पता चलता है कि बेस मर चुकी है तो वो वापस जाता है कि मतलब बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है, दुख भी होता है तो बोलते हैं ना, इंसान पागल सा हो जाता है, वो भी पागल सा हो जाता है और वापस जाता है, जितना राइड फास्ट राइड वो कर सकता है, जाता है अपनी स्वॉर्ड लेके क्यों उन जो सोल्जर्स थे उनको मारने के लिए। बट क्या होता है कि सोल्जर्स उसको मार देते हैं, ब्रिटिश सोल्जर्स जो भी होते हैं वो उसको मार देते हैं। और लास्ट में क्या दस और प्रूव कर मतलब जो बेस है एंड हाईवे मैन दोनों ने प्रूव कर दिया कि उनका जो प्यार था वो कितना ज़्यादा प्योर था एंड इंटेंस लव था एक दूसरे के लिए। ट्रू एंड डीप लव दोनों का मतलब बेस का हाईवे मैन के लिए हाईवे मैन का बेस के लिए। और जो लास्ट दो दो स्टैंजास में उनमें हमें एक गोस्ट स्टोरी मतलब छोटा सा एक एंडिंग उन्होंने गोस्ट स्टोरी की दी है कि जो बेस और हाईवे मैन है वो डेड है, वो मर चुके हैं। बट जो उनकी स्पिरिट्स हैं वो वापस आती हैं, जो नाइट्स होती हैं उनमें जाके हॉन्ट डराती हैं या वो वापस आती हैं। और जो भी सीन्स पहले होते थे कि हाईवे मैन आता था, शटर्स पे टैप टैप करता था, अपने पाँव से टैप टैप करता था कि ये देखने के लिए कि सब सो गए हैं या सारे, तो वैसा सब वो सब रिपीट होता है, रिपीट वो करते थे। जो भी हम फर्स्ट स्टार्टिंग में हमने स्टैंजा में पढ़ा वो सारे उसमें वो सारे जो एक्टिविटीज़ हैं वो जो करते थे वो सारे वो रिपीट करते हैं। और जो अभी भी जब वो मिलते हैं तो वही ब्लडी एंड फ्लैश में जो मतलब उनके साथ लास्ट में हुआ था वैसे ही मिलते हैं। तो वो ऐसे पॉसिबल हो सकता है कि वो अभी भी वैसा सब हो रहा हो। लेकिन और एंड करते हैं कि जो इमेज आती है बेस की कि वो अपने हेयर में ब्रेडिंग कर रही है। तो इस तरह से ना। वो कभी नहीं मरते हैं दोनों। जो गोस्ट स्टोरी एक अन ये मतलब एक अनलाइक स्टोरी हो जाती है एक लवर की लवर्स दो लवर्स के एग्जिस्टेंस की। वो ऐसे तो मर चुके हैं बट जो उनका प्यार है उन्होंने उस प्यार ने उनको अभी भी ज़िंदा रखा हुआ है। वह एज अ गोस्ट भी अभी भी मिलते हैं, जो अपना प्यार है एक दूसरे को डिस्क्राइब मतलब दिखाते हैं, शो करते हैं। एंड जो भी एक्टिविटीज़ वो ज़िंदा थे उस टाइम करते हैं वो अभी भी कर करते हैं। सो गाइज़ ये हमने फर्स्ट चैप्टर हमने डिस्कस किया जो कि था द हाईवे मैन। मैंने आपको इसकी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन बताई है। सो I hope आप सब समझ गए होंगे। तो नेक्स्ट हम और डिटेल एक्सप्लेनेशन हम तीनों चैप्टर्स की डिटेल एक्सप्लेनेशन ही मैं आपको बताऊंगी, बाकी आपको ऑब्वियसली बात है आपको खुद ही करना है। सो हम डिटेल में इनको सभी को एक्सप्लेन करेंगे, डिस्कस करेंगे। सो नेक्स्ट हम कर रहे हैं sounds I like to hear. Sound जो किसने लिखी है, रस्किन बॉन्ड ने लिखी है। सो, जैसे मैंने आपको बताया कि हम डिटेल एक्सप्लेनेशन करेंगे तो इसकी भी sound I like to hear एक ब्यूटीफुल एसे है जो रस्किन बॉन्ड ने लिखा है, जो कि जो जितने भी इंडिया के इंजॉयबल राइटर्स में से उनमें से एक हैं। सो, जो ऐसे है sound I like to hear जो रस्किन बॉन्ड ने लिखा है इसमें बहुत ब्यूटीफुली जो साउंडस्केप्स हैं इंडिया के उसने उनको एक्सप्लोर किया हुआ है इसने और उसको मतलब काफ़ी हैप्पी फील करता है जब वो कुछ साउंड जो उसको बहुत ज़्यादा पसंद है उनको सुनता है। सिंपल और डायरेक्ट हैं लेकिन काफ़ी जो हमारी इंडियन लाइफस्टाइल की जो जो भी कॉम्प्लेक्सिटीज़ कॉम्प्लेक्स वैरायटीज़ है उनको इन्होंने इस ऐसे में उसने डिस्कस किया। तो बिना किसी इधर उधर की बात किए उसने मतलब सब्जेक्ट पे आता है और स्टार्ट करता है अपनी जो न्यूमरस वॉइस जो उसको अच्छी लगती है सुनने में उनको बताना। सो, सबसे पहले वो रेन की बात करता है रेन से स्टार्ट करता है कि ऐसे नहीं मतलब कोई थंडर नहीं है कोई स्टॉर्म नहीं चल कोई हवा नहीं चल रही है कोई बिजली नहीं चमक रही है बस बारिश हो रही है और जो रात को जो बारिश हो रही है जो टीन रूफ है जिस जिस घर में वो रहता था रस्किन बॉन्ड रहता था तो उसकी जो टू टीन की रूफ है उस पर वो बारिश गिर रही है और जो उसके साउंड है वो उसको काफ़ी ज़्यादा पसंद है। कोई जैसे पहले बताया हमने कोई स्टॉर्म नहीं है कोई थंडर नहीं है सिर्फ धीरे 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 जो बारिश हो रही है जगा भी रही है but at the same time वो मतलब प्रिवेंट भी नहीं करते कि आप मत सो। Reading it is a good time to read क्योंकि उस टाइम क्या होता है बाहर तो बारिश हो रही है पर जो अंदर होता है अंदर के एनवायरनमेंट बिल्कुल शांत होता है क्वाइट होता है। जो टीन रूफ है वो लीक हो रही है तो उसमें से भी जो पानी गिर रहा है उसके होता है एक फीलिंग आ रही है जो अनटच भी है और टच में भी है रेन के साथ। सो, सबसे पहले उसने बोला कि क्या बोलते उसने रेन की बात की है रेन की जो भी साउंड है उसको बहुत ज़्यादा पसंद है जो उसकी टीन रूफ पे गिर रहा है। उसके बाद जो लीकेज की वजह से जो अंदर टिप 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 की आवाज़ हो रही है वो उसको बहुत ज़्यादा पसंद है। उसके बाद जो बाहर तो बारिश हो रही है लेकिन अंदर बहुत क्वाइट है इसलिए रीडिंग के लिए बेस्ट जो वो है। सो ये उसने बताया रेन का। उसके बाद बताया कि <clears throat> जो ये जो सच जेंटल रेन की आवाज़ है रेन रूफ टीन रूफ पे वो उसकी फेवरेट साउंड में से एक है। फिर सुबह सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग जब रेन रुक जाती है सो बहुत से और सी आवाज़ साउंड्स हैं जो ऑथर बताते हैं कि उसको बहुत ज़्यादा पसंद है। जैसे सबसे पहले कि he likes to hear the sound he likes the hear sorry जो क्रो मतलब एक क्रो है रात भर वो ऑब्वियसली बात है हमारी तरह घरों में तो वो रहते नहीं हैं सो ट्रीज़ पे रहते हैं तो बारिश पड़ी है उनके ऊपर तो जो क्रे क्रो जब खुद जो अपने फेदर्स हैं उनको शेक करता है और पानी को गिराता है जो उस टाइम जो आवाज़ होती है वो जो पोइट है उसको बहुत ज़्यादा पसंद है। उसके बाद जो का का की आवाज़ करता है वो भी उसको पसंद है। उसके बुलबुल्स एंड अदर बर्ड्स जो बुशेस के बीच अंदर बाहर जा रहे हैं लॉन्ग लॉन्ग ग्रासेस में अंदर बाहर जा रहे हैं क्यों? वॉर्म्स और इंटेक्स जो इंसेक्ट्स होते हैं उनकी।
सर्च में, तो जो वो साउंड प्रोड्यूस करते हैं वो भी ऑथर को सुनने में अच्छे लगते हैं। जो हिमालयन जो विस्लिंग थ्रश होता है, डॉग्स जो इधर उधर जो भी रश कर रहे हैं, भाग रहे हैं इधर, वो वॉइसेस भी उसको अच्छी लगती हैं। उसके बाद एक चेरी ट्री है। ट्रीज़ में जैसे आपने देखा होगा जब पानी भर जाता है तो वो बिल्कुल ऐसे बेंड हो जाती हैं उनकी स्टेम्स। तो वही बताया कि एक चेरी ट्री है जो बिल्कुल बेंड हो गया है हैवी रेन की वजह से, लेकिन अचानक क्या होता है जब धूप लगती है तो एकदम से ऐसा लगता है कि खुद को उसने स्ट्रेट किया और शेक किया ताकि उसके ऊपर से पानी गिर जाए, उसके जो पेटल्स हैं उनके ऊपर से पानी गिर जाता है और जो पोइट के फेस पे पड़ता है। तो वो जो आवाज़ होती है जब जो प्रोड्यूस होती है उस टाइम, वो भी उन वॉइस से एक है जो उसको बहुत ज़्यादा पसंद है। तो ये उसने सुबह सुबह की बात की कि सुबह सुबह जब रेन रुक जाती है तो क्रो जब अपने फेदर्स को शेक करता है, जब जो bulbuls and other birds bushes और लॉन्ग ग्रासेस में फूड की सर्च में, इंसेक्ट वॉर्म्स के सर्च में इधर उधर अंदर बाहर जाते हैं। चेरी ट्री जो पानी को जो शेक करके खुद को स्ट्रेट करता है, उस वो साउंड जब प्रोड्यूस होता है, ये साउंड उसको बहुत ज़्यादा पसंद है। उसके बाद रस्किन बॉन्ड हमें ऐसे साउंड, कुछ ऐसे साउंड्स के बारे में बताता है जो वाटर से बनती हैं। जैसे माउंटेन स्ट्रीम का जो वाटर होता है उसका हमेशा एक हरी में ऐसा लगता है कि मतलब रॉक्स के ऊपर से चैटरिंग करते हुए, मतलब ऐसा लगता है कि हमेशा वो हरी में रहता है और कह रहा होता है कि I am late, I am late, मैं लेट हूँ, मैं लेट हूँ, मैं लेट हूँ। सो ऐसा लगता है कि वो हमेशा ऐसे रश कर रहा है। तो इस तरह से सी की जो आवाज़ होती है, स्पेशली तब जो वो बहुत दूर हो और हम एक सी शेल की को अपने कान में लगा के जब उसको हम सुनते हैं, वो वॉइस भी जो पोइट को बहुत ज़्यादा पसंद है। फिर उसके बाद एक रैबिट जो कि जल्दी जल्दी में भाग रहा था कि वो हिल की टॉप पे पहुँच जाए, तो उसकी टम्बलिंग जो वॉइस होती है वो भी उसको पसंद है। उसका बॉन्ड बोलते हैं कि जो थर्स्टी एंड ड्राई अर्थ होती है, जब वो वाटर को सोक करती है, जब उसके ऊपर पानी स्प्रिंकल होता है, तो जो उस टाइम जो साउंड प्रोड्यूस होती है वो भी इसको पसंद है। क्योंकि इसमें साउंड्स की बात की तो ऑब्वियसली बात सारी साउंड्स की बात होंगी। सो नेक्स्ट इज़ एक चाइल्ड है, बहुत प्यासा है, वो पानी पीता है। जब पानी पीता है तो उसके जो चिन और थ्रॉट से जो पानी नीचे टपकता है और उससे जो साउंड प्रोड्यूस होती है वो भी रस्किन बॉन्ड को बहुत पसंद है। तो ये आ गई वो साउंड जो पानी से प्रोड्यूस होती हैं, फिर चाहे वो माउंटेन स्ट्रीम की हो, कोई ऐसी मतलब थर्स्टी अर्थ के पे जब हम स्प्रिंकल करते हैं जो सक कर लेती है उसकी हो, एक चाइल्ड जो थर्स्टली पानी पी रहा है, ड्रिंक कर रहा है उसकी हो। सो ये सारी जो साउंड्स हैं वो भी रस्किन बॉन्ड को बहुत ज़्यादा पसंद है। उसके बाद <clears throat> वो हमें बताते हैं कि उसको जो वाटर मतलब कोई भी ओल्ड वेल है आउटसाइड विलेज जहाँ पे camel silently round the well घूम रहा है, उसकी जो वहाँ पे जो साउंड होती है वो भी उसको बहुत पसंद है। जो बुलक मतलब बैलगाड़ियाँ होती हैं उनके जब वो चलती हैं तो उनके पहियों से जो आवाज़ निकलती है रफ जो रहा कंट्री रोड रोड्स होते हैं उन पर जब वो चलते हैं उनके पहियों से जो आवाज़ निकलती है, उसके बाद जो घोड़ा गाड़ी की क्लिप क्लॉप क्लिप वाली जो आवाज़ होती है, उसकी बेल की जो टिंकल आवाज़ होती है, उसके बाद जो उसका ड्राइवर होता है वो जो उसको चला रहा होता है और आवाज़ कर रहा होता है, वो सारी वॉइसेस भी, सारी साउंड्स भी जो पोइट है उसको पसंद है। अब क्या बोलता है सॉरी जो अब रस्किन बॉन्ड बोलता है कि अपनी जो बेल साउंड्स हैं जो हिल पे बजती हैं उन साउंड्स के बारे में बताते हैं कि जो उसको अच्छी लगती हैं, जो जो बेल साउंड्स उसको अच्छी लगती हैं। सबसे पहले स्कूल बेल की बात वो बात करते हैं कि स्कूल बेल रिंग करती है, जो चाइल्ड होते हैं वो जो ओपन विंडो होती है उसके थ्रू बच्चों की जो चिल्लाने की आवाज़ आती है। टेंपल बेल जो काफ़ी दूर से बहुत फेंटली सुनाई देती है, कुछ ऐसी वॉइस हैं जो बेल वॉइस हैं जो ऑथर को पसंद है। उसके बाद जो जो भी हिल वुमेन्स होती हैं उन्होंने काफ़ी भारी भारी एंकल बेल्स पहनी होती हैं, पाँव में घुंघरू पहने होते हैं, सो उनकी जो वॉइस होती है वो। उसके बाद शीप बेल्स जो शीप के गले में माउंट साइड माउंटेन साइड पे जो जो भी शीप्स जो ग्रेजिंग कर रही होती है उनके गले में बेल्स होती हैं, उनकी जो वॉइस होती है, साउंड होती है, वो भी रस्किन बॉन्ड को बहुत पसंद है। उसके बाद रस्किन बॉन्ड एक्चुअली क्वेश्चन पूछते कि क्या आपने कभी सोचा कि जब किसी फूल के किसी मतलब किसी की फूल के पत्ते झड़ते हैं, उसकी पेटल्स जो होती हैं वो झड़ती हैं, तो उनकी भी आवाज़ होती है। और रस्किन बॉन्ड को वो जो सबसे बिल्कुल छोटी टाइनिस्ट और सॉफ्टेस्ट साउंड होती है, जैसे स्नो फॉलिंग की। अब स्नो फॉलिंग की साउंड होती नहीं है ना, लेकिन वो उसको इमेजिन कर रहा है तो वो साउंड भी वो फील कर रहा है, तो वो रस्किन बॉन्ड वो सॉफ्टेस्ट और टाइनिस्ट साउंड भी उसको सुनने में बहुत अच्छी लगती है। जैसे बोलते हैं बिग फ्लावर्स होते हैं, जैसे डैलियाज हो गए, जब वो अपने पेटल्स को गिराते हैं तो एक बहुत डेफिनेट फ्लॉप से गिराते हैं और जो उस टाइम जो साउंड होती है वो उसको बहुत ज़्यादा पसंद है। उसके बाद जो हॉक मोथ्स होते हैं जो रूम्स नाइट में आते हैं, बटरफ्लाई डिपिंग जो आफ्टरनून में ब्रीज होती है उसमें जो डिपिंग होती है बटरफ्लाई की, सो उन उस टाइम जो साउंड प्रोड्यूस होती है वो भी हॉक मोथ से, तो वो भी उसको बहुत ज़्यादा पसंद है। अब जो ऑथर वो बात कर रहा है उसके जो फेवरेट साउंड है जो बर्ड से रिलेटेड है, बर्ड्स कौन से, प्लेन्स के भी और हिल्स के भी। वो कहते हैं कि जब फेवरेट साउंड्स की बात आती है तो हमें बर्ड्स के पास भी जाना चाहिए। बर्ड्स जो प्लेन्स में जो बर्ड्स रहते हैं और जो हिल्स में जो बर्ड्स रहते हैं दोनों डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। कोल्ड विंटर पे जब हम किसी प्लेन नॉर्दर्न इंडिया में प्लेन एरिया में जब हम सुबह सुबह कहीं जंगल वाली साइड निकल जाए तो हमें बहुत ही फैमिलियर आवाज़ एक आती है ब्लैक पार्ट्रिज की। वो ऐसा लगता है कि वो क्या बोल रही है, ओ God great is the might. तो इसका मतलब होता है भगवान तेरी कुदरत। सो ऐसा लगता है कि वो ये सब चिल्ला रही है। उस टाइम जो ये आवाज़ होती है वो चारों तरफ से सुनाई दे रही होती है, पर कुछ ही घंटों बाद, कुछ घंटों बाद क्या होता है कि ना एक सिंगल बर्ड भी आपको वहाँ सुनाई या दिखाई नहीं देता और बिल्कुल साइलेंस होती है। ऐसा लगता है कि वो जो शांति है वो आप पर ही चिल्ला रही है। तो ये जो क्या है, ये ऐसे साउंड्स हैं जो बर्ड से एसोसिएटेड हैं, बर्ड से रिलेटेड हैं। अब और भी साउंड्स की रस्किन बॉन्ड बात करता है जिसको सुनने में अच्छी लगती हैं, जिसे काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस से जो आवाज़ें आती हैं काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल होती है क्योंकि बहुत दूर से आती हैं, विंड के साथ आती हैं। सो जैसे कोई फिशरमैन है वो चिल्ला रहा है रिवर में, उसका जो ड्रम बज रहे हैं दूर दूर विलेजेस में, फ्रॉग्स की क्रॉकिंग आवाज़ जब जो फ्रॉग्स चिल्लाते हैं उसकी आवाज़, उसके बाद जब रेन पॉन्ड उसके घर के पीछे जो उसमें फ्रॉग है वो क्रॉक क्रॉक कर रहा होता है। सो एक फ्रॉग जो उसके विंडो के नीचे बैठा है वो उसको बिल्कुल पसंद नहीं है, जो एक मोटर हॉर्न की तरह मतलब जब वो बोलता है उसको लगता है। अब वो बोलता है कि कुछ लोग जो होते हैं वो टैक्सी ड्राइवर, जैसे टैक्सी ड्राइवर्स ने एग्जांपल दिया जिसको जानता है वो, उनको मोटर हॉर्न्स बहुत पसंद है और वो कोई भी अपॉर्चुनिटी, कोई भी चांस मिस नहीं करते हैं अपने हॉर्न्स को यूज़ करने का, और वो कभी ना थकते भी नहीं हैं या कभी बोर भी नहीं होते हैं उन साउंड से। और जैसे वो वहाँ पहुँचते हैं तो वहाँ के जो पेडेस्ट्रियंस होते हैं, साइकिलिस्ट होते हैं, वो सभी वहाँ से अलग अलग जो है स्कैटर हो जाते हैं। तो इससे क्या पता चलता था कि कई बार कुछ लोगों की साउंड जो होती है वो बाकियों के लिए नॉइज़ बन जाती है। सो ऑब्वियसली यहाँ से हमें पता चलता है कि जो पोइट था उसको वो जो हॉर्न की आवाज़ थी, मोटर हॉर्न्स की, वो बिल्कुल पसंद नहीं थी। अब क्या करता है कि जो रस्किन बॉन्ड है हमें होमली साउंड्स के बारे में बता रहा है। होमली साउंड में आ गए जैसे कुछ हमने बॉयल करने के लिए छोड़ा केटल में उसकी आवाज़, जो डोर की आवाज़ होती है जब हम उसको खोलते बंद करते हैं वो आवाज़, ओल्ड सोफ़ा में जो स्प्रिंग लगे होते हैं तो वो उस मतलब ऐसी कई सी फैमिलियर वॉइसेस की उसने बात की है, ठीक है। रेन के टाइम में जो डक क्वैक क्वैक करती है, आवाज़ करती है, ये भी एक गुड और कंफर्टिंग होम होमली साउंड में से एक है। लास्ट जब मतलब एंड कर रहा है वो पोइम का तो वो दोबारा रेन पे ही आता है और कहते हैं कि उसके जो फेवरेट साउंड हैं वो रेन के साथ स्टार्ट होती है। रात को जब बारिश हो रही तो वो बाहर बैठा था और जब रेन का शावर हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, तो बाकी जो क्रिकेट क्रिकेट जो कीड़ा होता है वो ग्रास होपर भी कीड़ा और लिटिल फ्रॉग्स, इन सब की जो वॉइस हैं वो इसने एंजॉय की। और एक बहुत ही मेलोडीज बहुत ज़्यादा उसको जो साउंड पसंद है जिसका उसका सोर्स का उसको कभी पता नहीं चला था कि वो सोर्स कहाँ मतलब वो साउंड कहाँ से आ रही है, कौन प्रोड्यूस कर रहा है, बट उसको वो बहुत ज़्यादा पसंद है। सो रस्किन बॉन्ड जो अपना ऐसे क्लोज करता है इस स्टेटमेंट के साथ कि उसको नहीं पता मतलब वो श्योर नहीं है कि वो चाहता भी है उस जो भी वो साउंड है, उसको वो चाहता है कि वो साउंड के सोर्स का पता करे। बट वो क्या, जो उसको, वो जो इमेजिन करता है कि वो जो आवाज़ है वो ग्रीन क्रिकेट या छोटे छोटे फ्रॉग जो वो करते हैं। सो वो बोलते हैं नहीं गुड मतलब अच्छी बात है कि एक हमारे हमारी लाइफ में एक मिस्ट्री भी होनी चाहिए आज के मॉडर्न एज में, जहाँ पे हर ऑलमोस्ट हर चीज़ के लिए जो आप देखते सुनते हैं टच करते हैं उसका एक साइंटिफिक और रैशनल एक्सप्लेनेशन आपको दे दी जाती है। तो इस मॉडर्न एज में एक मिस्ट्री होना एक अच्छी बात है। और वो बोलता है कि ये जो मिस्ट्री है वो पूरी तरह से मेरी है और उसको वो बहुत ज़्यादा पसंद है और उसके लिए सेटिस्फाइंग है। सो ये बात की हमने साउंड्स की and that's all from this poem sounds I like to most I like to hear. एक बार हम इनको रिवाइज़ कर लेते हैं ताकि आपको थोड़ा बेसिक पता चल जाए। सबसे पहले रेन की बात की है, टीन रूफ पे आवाज़ टीन रूफ पे आवाज़ हो रही है, ना कोई थंडर नहीं है, कोई बार तूफ़ान नहीं है, बिजली नहीं है, बस धीमे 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 बारिश हो रही है जिसकी <clears throat> आवाज़ पोइट को बहुत ज़्यादा पसंद है। बाहर बहुत सी बारिश होती है लेकिन अंदर बहुत ज़्यादा क्वाइट इन्वायरमेंट है और वो उसको अच्छा लगता है। उसके बाद जब बारिश बंद हो जाती है तो बाहर एक क्रो है जो अपने फेदर्स को शेक कर रहा है पानी गिराने जो पानी है उसके फेदर्स में उनको उसको गिराने के लिए। उसके बाद एक चेरी ट्री है जो बेंड हो चुका है बिल्कुल ज़्यादा बारिश की वजह से, वो स्ट्रेट करता है खुद को एंड अपने ऊपर से पानी गिराता है। जो बुलबुल्स एंड अदर बर्ड्स हैं वो बुशेस के अंदर बाहर जा रहे हैं, ग्रास लॉन्ग ग्रास के अंदर बाहर जा रहे हैं in search of food and insect and worms जो भी वो खाते हैं। <clears throat> इन सभी की हर जो है सॉरी आवाज़ है जो वो उसको अच्छी लगती है किसको जो हमारा रस्किन बॉन्ड है पोइट है। उसके बाद वो क्या बोलते हैं चेरी ट्री हो गया। देन वाटर से जो साउंड्स प्रोड्यूस होती हैं, जैसे कि जो माउंटेन स्ट्रीम जो ऐसा लगता है कि चैटर कर रहा होता है हमेशा जल्दी जल्दी में होता है, बोल रहा होता है कि मैं लेट हो गया हूँ वो। उसका जो सी की वंडरफुल वॉइस होती है, तब जब हम बहुत ज़्यादा दूर होते हैं या एक सी शेल को हम कान से लगा के जब एक हम सी की आवाज़ सुनते हैं वो भी उसको बहुत ज़्यादा पसंद है। ड्राई थर्स्टी अर्थ की बात की जब उसने कि जब उस पर वाटर स्प्रिंकल किया जाता है वो सक कर लेती है, उस टाइम जो आवाज़ होती है वो भी उसको बहुत पसंद करी है। एक बच्चा प्यासा बच्चा पानी पी रहा है, उसके थ्रॉट और चिन से जो पानी बह रहा है वो पानी उसको उस टाइम जो आवाज़ होती है वो भी उसको बहुत ज़्यादा <clears throat> पसंद है। फिर कि एक ओल्ड विलेज के बाहर एक कोई एक ओल्ड वेल है, उसके एक टूटा फूटा पैन रखा हुआ है, एक कैमल उसके साइड साइड पे घूम रहा है, तो वो आवाज़ भी उसको बहुत ज़्यादा पसंद है। जो बैलगाड़ी की जो पहियों की आवाज़ होती है, जो घोड़ा गाड़ी के पहियों की आवाज़ होती है, उसकी बेल की आवाज़ होती है, जो ड्राइवर होता है उसकी आवाज़ होती है, वो सारी वॉइसेज उसको अच्छी लगती हैं। उसके बाद उसने बेल से जो साउंड प्रोड्यूस होती है उन वॉइसेस की बात की है। सो स्कूल बेल, बच्चों की आवाज़ जब स्कूल बेल बजती है तो वो जो आती है, टेंपल की, टेंपल बेल की जो काफ़ी दूर से एक फेंट आवाज़ उसको सुनाई देती है, जो हिल वुमेन्स होती हैं उनके जो एंकल बेल्स होते हैं सिल्वर के उनकी आवाज़ और शिप जो स्लीप वेल बेल होती है माउंटेन साइड पे, उनकी आवाज़ जो होती है वो भी पोइट को बहुत ज़्यादा पसंद है। इसके अलावा जो बिल्कुल टाइनीएस्ट और सॉफ्टेस्ट वॉइस होती है जैसे स्नो फॉलिंग की और पेटल्स की, वो भी उसको बहुत ज़्यादा पसंद है। जब उसके बाद जो और ऑथर है वो बात करता है अपनी फेवरेट साउंड जो कि बर्ड्स से एसोसिएटेड है। बर्ड्स जब जैसे किसी प्लेन्स में अलग होते हैं, हिली एरिया में अलग होते हैं, तो जैसे वो एग्जांपल देते हैं कि अगर आप किसी नॉर्दर्न प्लेन में जाओगे तो अगर आप सुबह सुबह जंगल वाले साइड जाओ तो वहाँ पे आपको एक बहुत ही फैमिलियर वॉइस सुनाई देगी। सो ऐसा लगता है वो बोल रहे हैं ओ गॉड ग्रेट इज़ थाई, और उसका मतलब होता है भगवान तेरी कुदरत। <clears throat> सो इस तरह की वॉइस आपको सुनाई देती हैं। बट कुछ ही टाइम में, पहले तो ये सारे हर डायरेक्शन से आपको आवाज़, बट कुछ टाइम में क्या होता है कि वहाँ ना आपको कोई बर्ड सुनाई देगा ना दिखाई देगा, और ऐसा लगेगा कि जो वहाँ की जो साइलेंस है वो आपको ही जो आप पे ही शाउट कर रही है। सो, ये वॉइस जो है जो उसको टाइनिस्ट और सॉफ्ट वॉइस उसको पसंद है। उसके बाद रस्किन बॉन्ड ने बात की है कि जो काफ़ी दूर से जैसे विंड की आवाज़ आती है, ड्रमिंग की आवाज़ आती है, फिशरमैन कोई क्राई कर रहा है उसकी आवाज़ आती है, जो डिस्टेंट विलेजेस में फ्रॉग्स क्रॉक कर रहे होते हैं, इन सभी वॉइस को उसको पसंद है। लास्ट में कि कुछ वॉइस होती हैं कुछ के लिए तो वो बहुत उनको पसंद है, लेकिन कुछ लोगों के लिए वो नॉइज़ बन जाती है। जैसे कि एक जो मोटर किसी टैक्सी ड्राइवर होता है उसके लिए जो मोटर हॉर्न होता है उसको बहुत पसंद है, वो उससे कभी नहीं थकता, मतलब उसको बजाता और कोई अपॉर्चुनिटी या कोई मौका वो नहीं छोड़ता जब वो उस मोटर हॉर्न को यूज़ कर सके। सो उसके बाद उसने रस्किन बॉन्ड ने होमली साउंड्स की बात की, जैसे कैटल की होगी, सोफ़ा स्प्रिंग की होगी, डोर की होगी, विंडोज़ की होगी, इन सभी की उसने बात की है। एंड लास्ट में वो फिर से वहीं पहुँच जाता है कि जो उसकी फेवरेट साउंड है वो रेन की है। जब रेन होती है तो वो रात को बाहर खुले में बैठ कर रेन का मज़ा लेता है, और जो जो बारिश बंद हो जाती है उसके बाद जो ग्रास ऊपर फ्रॉग्स एंड क्रिकेट जो कीड़े मकोड़े उनकी आवाज़ होती है उन सभी को वो इंजॉय करता है। और इस तरीके से, और उसके अलावा एक बहुत सी मेलोडियस साउंड उसको सुनाई देती है, लेकिन उसके सोर्स का उसको पता नहीं है, लेकिन फिर भी वो उसको बहुत ज़्यादा पसंद मतलब पसंद है। एंड वो एक्चुअली कंफ्यूज है कि वो क्या वो चाहता है कि रियली सच में उसको पता चले कि वो साउंड का जो एक्चुअल सोर्स है वो क्या है। वो जो कि उसको लगता है कि या तो वो ग्रीन क्रिकेट या फिर एक लिटिल फ्रॉग ट्री वो करते होंगे। सो वो कहता है कि नहीं, इस मॉडर्न टाइम में ऐसी मिस्ट्री का होना भी ज़रूरी है, जब हमें हम हर हमारी हर बात के लिए जो भी हम देखते हैं, सुनते, टच करते हैं, उसके लिए एक डिटेल्ड और साइंटिफिक रैशनल जो हमें एक्सप्लेनेशन दे दी जाती है। एक मिस्ट्री होना भी अच्छी बात है। और वो बोलता है कि ये मिस्ट्री पूरी तरह से मेरी और मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ, सेटिस्फाइंग हूँ इस मिस्ट्री से। सो ये बात की हमने sounds I like most, sorry sounds I like to hear, जो कि रस्किन बॉन्ड ने लिखी है। तो हमारा लास्ट टॉपिक जो है हमारा बचता है वो है द टेल टेल हार्ट, जो कि एडगर एलन पो ने लिखी है। जो एडगर एलन पो ने एक प्रोलिफिक अमेरिकन राइटर हैं, काफ़ी एनरिच्ड है इंग्लिश लिटरेचर में, इसमें कोई डाउट नहीं है। और जो पो की जो बेस्ट शॉर्ट स्टोरीज हैं उनमें से एक है टेल टेल हर्ट। इन 1843 में एक मैगज़ीन पायनियर जो मैगज़ीन का नाम था उसमें ये पब्लिश हुई थी। सो, जो इसकी स्टोरी है इसमें क्या है कि एक बताता है, नरेटर होता है जो क्लेम करता है कि वो काफ़ी ज़्यादा नर्वस है बट पागल नहीं है, वो इंसेन नहीं है। तो वो अपने एक डिजीज़ जो हमसे वो बताता है कि एक सुपर पावरफुल सेंस है उसका, उसके अकॉर्डिंग वो मतलब पागल नहीं है बट जो उसके सेंसेस हैं कम्प्लीटली गॉन है और बहुत ज़्यादा वीक हो चुके हैं। सो, एक नेमलेस पर्सन है वो एक्सप्लेन करता है that he was extremely nervous. Nameless person means the poet. तो uh, क्या बोलते हैं वो वही बताते हैं कि वो पागल नहीं है और ना कभी था। सो, लेकिन वो एक डिजीज़ से सफ़र करता है जो कि उसके जितने भी उसके सेंसेस स्पेशली उसकी हियरिंग को बहुत ज़्यादा सेंसिटिव बना बना देता है और वो एक अपने पास से एक एक इवेंट को शेयर करता है ये प्रूव करने के लिए कि वो पागल नहीं है। सो, सबसे क्या करते हैं, पहले क्या करते हैं, जो नरेटर होता है जो उसका एक आइडिया कि वो ही कैंट शेक। सो एक बूढ़ा आदमी, एक ओल्ड पर्सन उसके साथ रहता था, वो उसको बहुत प्यार करता था। तो वो क्या जो ये पर्सन है नेमलेस पर्सन, ये बोलता है कि बाकी तो सब तो ठीक था लेकिन जो उसकी आइज़ थी प्लेन ब्लू, वो उसको बहुत ज़्यादा हॉरिबल लगती थी। वो बहुत ज़्यादा हॉरिबल उसको लगती है वो। सो वो उसको मनी के लिए भी नहीं मारना चाहता था कि <clears throat> सॉरी <laughs> वो मतलब वो ओल्ड मैन से बहुत ज़्यादा प्यार करता था, बहुत अच्छे फ्रेंड्स भी थे, वो उसको मनी के लिए कभी नहीं मारना चाहता था। बट वो जो उसका मतलब उसको उसने उस ओल्ड मैन को क्यों मारा, उसकी हॉरिबल आइज़ की वजह से। सो उसको लगता था कि जो इसकी ओल्ड मैन की आइज़ है वो एक वल्चर की तरह है, प्लेन ब्लू, सो जिनके जिनके ऊपर एक फिल्म है। सो वो उसको आइज़ बहुत ज़्यादा हॉरिबल लगती थी। जब भी ओल्ड मैन की आइज़ में नरेटर देखता था तो जो उसका ब्लड होता था नरेटर का वो फ्रीज़ कर जाता था। वो इसके उसको इतनी ज़्यादा हॉरिबल लगती थी और उसके लिए अनबियरेबल, मतलब वो सह नहीं पाता उसकी आँखों को देखना, वो इतना ज़्यादा हॉरिबल थी और वो खुद को हैंडल नहीं पाता। तो वो क्या करता है, डिसाइड करता है कि वो जो ओल्ड मैन है वो उसको मार दे मार देगा ताकि दोबारा उसको उसकी आँखें ना देखनी पड़े। सो जो नरेटर है वो अपनी इंसैनिटी को जो है अगेन डिफेंड करने के लिए आर्ग्यू करता है कि जो जो भी इंसेन पीपल्स होते हैं उनको कोई नॉलेज स्किल नहीं होती है। बट वो बोलता है कि जो भी उसने किया उसने बहुत प्लान के साथ किया और बहुत केयरफुली किया था कि बहुत सारा सुपर स्वीट बना वो ओल्ड मैन के साथ पूरे वीक जब मतलब उसने उसको मारा उसे मारने से पहले। सो हर रात मतलब उस वीक की जिस वीक उसने उसको ओल्ड मैन को मारा, उस वीक की हर रात अराउंड बारह बजे, ऑलमोस्ट बारह बजे वो ओल्ड मैन के रूम में जाता था, बहुत आराम से डोर को खोलता था और जो उसके हाथ में जो लालटेन होती थी उसको जलाता था और अपने आसपास देखा था कि, कि लेकिन वो इतनी ही अमाउंट लाइट की जलाता था कि सिर्फ उसको दिखे, बाकी ज़्यादा अमाउंट लाइट की बाहर लालटेन से ना आए। सो जो लालटेन जलाने के बाद वो आराम से अपना जो सर था वो डोर के अंदर ले जाता था और उसको डर रहता था कि कहीं ओल्ड मैन जाग ना जाए। सो बहुत ज़्यादा टाइम लेके वो जो रूम में एंटर करता था। सो इससे इस आर्ग्यू से वो क्या प्रूव करना चाहता है कि वो इंसेन या पागल नहीं है। नेक्स्ट क्या करता है नरेटर जो लालटेन ओपन करता था, just a teeny bit light shine करती थी ओल्ड मैन की आई पे, क्योंकि उसको हॉरिबल लगती थी उसकी आईज, तो वो उसका जो मेन होता था आईज पे ही होता था। लेकिन जो नरेटर था वो ओल्ड मैन को मार नहीं पाता था क्योंकि जो ओल्ड मैन है वो अपनी आँखें ही नहीं खोलता था और जो नरेटर था उसको ओल्ड मैन से कोई प्रॉब्लम नहीं, प्रॉब्लम थी उसकी इविल आई से, जो कि उसको इविल लगती थी, एक्चुअल में थी या नहीं वो तो नहीं पता, बट उसको इविल लगती थी और उसको प्रॉब्लम भी उन्हीं आईज से थी, ओल्ड मैन को उसको कोई प्रॉब्लम नहीं थी। हर सुबह जो नरेटर होता था वो ओल्ड मैन के रूम में आता था और उसको वो पूछता था कि आपकी रात कैसे रही, आपको अच्छे से नींद वगैरह तो आई। सो जो जो ओल्ड मैन था उसको गेस नहीं था कि जो नरेटर है वो उसको स्पाई कर रहा है जब वो सोया होता है। तो एट्थ नाइट पे जो नरेटर होता है वो पूरा प्रोसेस रिपीट करता है, वो उसके रूम में जाता है एंड वही लालटेन जलाता है, बहुत डिम लाइट में आराम से उसके रूम में जाता है, अनयूजुअली केयरफुली बहुत ज़्यादा। सो <clears throat> वो उस दिन क्या होता है कि वो उसके रूम में जाता है, ठीक है। जो ओल्ड मैन होता है वो रॉबर्स से, मतलब ओल्ड मैन को लगता है कोई रॉबर्स आ गए हैं, सो वो डर जाता है बहुत ज़्यादा और अपनी जो आँखें बंद रखता है। रूम में काफ़ी ज़्यादा डार्क था तो उसको जो ओल्ड मैन उसको पता नहीं चलता है डोर जब ओपन होता है। तो जब जैसे ही जो नरेटर होता है ना गर्दन मतलब डोर के अंदर लाता है तो वहाँ पे लाइट शाइन करने लग जाती है। वो थोड़ा सा मतलब नॉइज़ होती है तो जो ओल्ड मैन होता है वो एकदम से उठ के बोलता है हु इज़ देयर, कौन है वहाँ पे। सो थोड़े टाइम के लिए जो नरेटर होता है वो बिल्कुल मूव नहीं करता है। सो लेकिन जो मैन होता है वो बैठा ही रहता है। क्या बोलते हैं और जो घड़ी की आवाज़ होती है वो सुनता रहता है। तो उस वो बहुत ज़्यादा डरा होता है। सो उसको ना जो नरेटर था वो जब उसको मतलब उसको लगता है कि ये ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा डर है तो उसको काफ़ी सॉरी फील होता है ओल्ड मैन का, जो कि उसको पता होता है कि बहुत ज़्यादा वो डर गया है और अपने आप को कन्विंस करने की कोशिश करता है कि सब कुछ डरने की कोई बात नहीं, सब कुछ ठीक है। सो नरेटर के अकॉर्डिंग जो मैन था उसको पता था कि डरने वाला कुछ भी नहीं है एंड उसको पता है कि वो भी मरने वाला है। वो वेट करता है वेट करता है और उसके बाद वो डिसाइड करता है कि जो लालटेन है वो उसको थोड़ा सा जला देगा, थोड़ी लाइट हो जाए। सो वो <clears throat> जैसे मतलब लालटेन की थोड़ी आवाज़ होता है तो जैसे ही वो उसको ओल्ड मैन आँखें खोलता है और उसको ओल्ड मैन की आइज़ दिखती हैं, जो नरेटर होता है वो पागल हो जाता है। मतलब उसको था ना कि उसके आइज़ पसंद नहीं, उसको ईवल आइज़ लगती थी। सो वो पागल सा हो जाता है, वो कुछ इधर उधर कुछ नहीं देखता है, कुछ सुनता नहीं है और जो उसको हिलने नहीं देता ओल्ड मैन को, उसको पकड़ लेता है, उसको मतलब नीचे फ्लोर पे उसको पटक देता है एंड वो काफ़ी ज़्यादा जो ओल्ड मैन होता है वो काफ़ी ज़्यादा डर जाता है उसका जो और जो नरेटर था उसका जो हार्ट बीट था काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और जो ओल्ड मैन ज़्यादा डरने लगता है, ज़्यादा डरने लगता है तो वो वो जो नरेटर होता है वो उसको बताता है कि मैं हूँ एंड लेकिन फिर भी वो बहुत ज़्यादा नर्वस होता है। फाइनली जो होता है जो नॉइज़ होती है बहुत ज़्यादा लाउड हो जाती है। नरेटर जो होते हैं वो उसको डर लग जाता है कि जो नेबर्स हैं उन्होंने उसको सुन लिया है। सो जो जो वो क्या करता है, लालटेन लेता है, ओल्ड मैन के रूम में जाता है और सिर्फ एक चीख जो ओल्ड मैन की निकलती है और नरेटर उसको बेड के नीचे घसीट के रख देता है और उसके ऊपर हैवी बेड जो होता है वो उसके ऊपर फेंक देता है और इसके बाद क्या होता है, नरेटर स्माइल करता है। जो हार्ट बीट होती है उसकी कंटिन्यू करती है, मतलब जो ओल्ड मैन होता है वो ज़िंदा होता है बट कुछ ही टाइम में उसकी हार्ट बीट स्टॉप हो जाती है। ओल्ड मैन जो होता है मर जाता है। वो बेड को मूव करता है और उसकी बॉडी को चेक करता है ये श्योर करने के लिए कि वो डेफिनेटली मर गया है। सो वो नरेटर बोलता है कि आपको लगता है कि मैं पागल हूँ, अगर मैं पागल होता ये सब थोड़ी चेक करता। ये सुनने के बाद आपको लग मतलब जो भी उसने डिस्क्राइब किया कि बॉडी को उसने चेक किया एंड ऑल, तो उसके बाद क्या बोलते हैं कि वो क्या मतलब वो कोशिश कर रहा था ये साबित करने की वो पागल नहीं है। उसके बाद क्या करता है, जो नरेटर होता है उसके जो बॉडी पार्ट्स होते हैं वो उनको पीसेस में कट करता है, सब आर्म्स लेग्स एंड हेड उसके जो, और उसको जो लूज बोर्ड होता है फ्लोर का उसके अंदर उनको हाइड कर देता है। फ्लोर पे कोई ब्लड कोई भी निशान नहीं रहने देता है। तो इसका मतलब कि जो नरेटर था वो बहुत ज़्यादा स्मार्ट था। तो जो डेड बॉडी थी उसके उसने एक बाथ टब में कट की थी। क्या होता है फिर चार बज जाते हैं तब तक बहुत ज़्यादा डार्क होता है तो डोर पे नॉक नॉक होता है मतलब डोर पे आवाज़ होती है। <clears throat> बिना घबराए या बिना परेशान हुए वो डोर पे जाता है तो तीन पुलिस वाले आए होते हैं। जो उसके नेबर्स होते हैं उन्होंने एक चिल्लाने की आवाज़ सुनी होती है उनको लगता है कि कुछ हो रहा है सो इन्होंने इसलिए उन्होंने पुलिस वालों को बुला लिया था। सो जो नरेटर वो उनको क्या बोलता है कि वो उस मतलब चिल्ला सोते हुए वो चिल्लाया था और बोलता है कि जो ओल्ड मैन है वो आउट ऑफ टाइम टाउन गया है एंड वो फिर क्या कहता है जो पुलिस मैन होते हैं उनको इनवाइट करते हैं कि आप प्लीज़ सर्च कर लो एंड वो कर लेते हैं। फाइनली क्या होता है कि ओल्ड मैन के बेडरूम में वो उनको लेके जाता है और वहाँ पे उनको चेयर्स ला के देता है बैठने के लिए और उनकी चेयर्स वहाँ पे लगाता है, उस जगह पे लगाता है जहाँ पे उसने वो डेड बॉडी के पीसेस छुपाए होते हैं। तो जो पुलिस वाले तो उनको वो ज़्यादा शक नहीं होता, बहुत अच्छे से बात कर रहे होते हैं बट काफ़ी ज़्यादा वो मतलब जल्दी वो थक जाते हैं और वहाँ से जाने लगते हैं। फिर क्या होता है कि उसको लगता है जो उसका उसका हेड है वो हर्टिंग कर रहा है सो उसके कान में एक रिंगिंग है और वो तेज़ लाउडर होती जा रही है लाउडर एंड लाउडर होती जा रही है। लेकिन वो जो नरेटर था वो कोशिश करता है कि वो साउंड से छुटकारा पा ले, लेकिन ऐसा नहीं होता है और वो क्या होता है कि ज़्यादा जो वॉइस होती है वो लाउडर होती जाती है और वो खुद ही जो पुलिस वालों को वो जो पुलिस वाले होते हैं वो जो नॉइज़ होती है वो वो नॉइज़ नोटिस कर लेते हैं। जो इसकी वजह से साउंड की वजह से क्या होता है जो नरेटर होता है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है और पुलिस वालों से आर्ग्यू करने लग जाता है एंड जैसे जैसे वो वो जो वॉइस है वो वैसे वैसे लाउडर होती जा रही है और जो नरेटर है उसको सहन वो नहीं कर पा रहे थे। तो <clears throat> इसका मतलब क्या है कि जो पुलिस ऑफिसर है उनको सब कुछ पता था और वो जस्ट उसको कंफ्यूज कर रहे थे। सो, और वो वॉइस इतनी ज़्यादा हो जाती है कि वो उनको कुछ करना पड़ता है उसको रोकने के लिए। तो मतलब बोलते हैं इसको रोको किस तरह से। सो जो पुलिस ऑफिसर्स होते हैं वो स्माइल करते हैं। तो और ऐसा प्रिटेंड करते हैं कि उनको कुछ नहीं पता है कि क्या हो रहा है। सो और वो क्या सो इसलिए जो नरेटर होता है वो बहुत ज़ोर ज़ोर से शाउट करता है विलन विलन। सो वो बोलता है कि मैं एडमिट करता हूँ, वो अपना गुनाह जो खुद ही कबूल कर लेता है कि और सारी बात उनको बता देता है कि जैसे कैसे कैसे मतलब उसने ओल्ड मैन को मारा एंड ऑल वो सारा कुछ अपनी जो मतलब जो भी उसने कर्मकांड किए थे वो सारे खुद ही कबूल कर लेता है कि ये सब मैंने किया है, मैंने उसको मारा है और जो उसने डेड बॉडी पीसेस में कट करके छुपाई थी वो भी जो जो भी उसने बॉडी कट करके छुपाई थी वो भी पुलिस वालों को वो दिखा देता है। सो, या ये सारी जो मतलब स्टोरी थी ये सारी स्टोरी यहाँ पे स्टोरी एंड हो जाती है और स्टोरी एंड कहाँ होती है कि नरेटर क्या प्रूव करता है कि वो पागल नहीं है सिर्फ नर्वस हो गया था वो। So that's all the story.
ये सारी स्टोरी और ये आपको मैंने यहाँ पे बता दिया। सो, अगर हम दोबारा इसको एक बार हम शॉर्ट में रिवाइज़ कर लेते हैं कि इसमें क्या है। सबसे पहले जो स्टोरी है वो एक पर्सन है वो बता रहा है, उसका कोई नाम नहीं है, अननेम्ड है वो। काफ़ी ज़्यादा नर्वस है, लेकिन वो कहते हैं कि नर्वस है, पागल नहीं है। और उसको एक बीमारी है जो उसके सेंस ने उनको सभी को वीक सेंसिटिव बना दिया, स्पेशली उसकी जो हियरिंग सेंस है उसको। और वो पागल नहीं है इस बात को प्रूव करने के लिए वो एक पास्ट इवेंट बताता है। एक ओल्ड मैन जिसके साथ, जो उसके साथ रहता था वो उसे बहुत प्यार करता था, बट उसकी जो आइज़ थी ओल्ड मैन की वो उसको बहुत ज़्यादा टेरिबल हॉरिबल लगती थी और उन आइज़ की वजह से वो उसको हेट करता था और उसको मारना चाहता था। तो every night for about eight days वो उसके रूम में जाता था, बट क्योंकि ओल्ड मैन अपनी आइज़ नहीं खोलता इसलिए वो उसको मार नहीं पाता था। एट्थ नाइट पे क्या होता है कि वो ओल्ड मैन नरेटर को आते हुए सुन लेते हैं डोर की आवाज़ सुन के, और जिससे वो जाग जाता है। तो ओल्ड मैन की आइज़ खुली देख के जो नरेटर पागल सा हो जाता है और उसको मार देता है, उसको मार के उसकी डेड बॉडी फ्लोर के नीचे छुपा देता है। फिर वहाँ क्योंकि जो नेबर्स होते हैं उन्होंने एक चिल्लाने की आवाज़ सुनी तो उन्होंने पुलिस मैन को मतलब पुलिस वालों को बुला लिया होता है। तो पुलिस वाले, तीन पुलिस वाले उसके घर पे जाते हैं, उनको पूछते हैं कि ऐसे चिल्लाने के बाद, तो वो बोलते हैं कि नहीं सोते हुए मैं ही चिल्ला रहा था। और जो ओल्ड मैन है वो आउट ऑफ टाउन है। सो उसके बाद वो पुलिस वालों को उसके जो ओल्ड मैन था उसके बेडरूम में लेके जाते हैं। वहाँ पे वो चेयर्स वहीं पे लगा के देता है जहाँ पे उसने डेड बॉडी जो है वो छुपाई होती है। सो वहाँ पे पुलिस वालों को मतलब कोई सस्पेक्ट नहीं होता ज़्यादा, तो वहाँ से जाने लगते हैं। सो क्या होता है नरेटर के जो कान में एक बहुत सी टेरिबल टिकिंग नॉइज़ आने लगती है जो कि धीरे धीरे बढ़ती जाती है और उससे क्या होता है कि वो बहुत ज़्यादा नर्वस होता है, बहुत ज़्यादा डर जाता है और अपना जो क्राइम है उसको कन्फेस कर लेता है। और जो भी उसने डेड बॉडी छुपाई थी ओल्ड मैन की, वो डेड बॉडी भी वो पुलिस वालों को बता देता है। और यहाँ पे जो स्टोरी है वो ख़त्म हो जाती है और नरेटर क्लेम करता है कि वो पागल नहीं है, जस्ट वो नर्वस हो जाता है एंड उसको जो ओल्ड मैन से उसको कोई प्रॉब्लम नहीं थी और उसको प्रॉब्लम थी उसकी इविल आइज से। सो that's all हमने डिस्कस किया, तीन स्टोरीज हमने डिस्कस की। सबसे पहले हमने हाईवे मैन को डिस्कस किया, after that sound I like most, sorry sounds I like to hear हमने डिस्कस किया, and the third one is the telltale heart. ये तीन स्टोरीज हमने डिस्कस की हैं, डिटेल एक्सप्लेनेशन की दी है हमने इसकी। अगर किसी अगर आपको pdf चाहिए होगी तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, आपको pdf भी प्रोवाइड करा दी जाएगी। And if you like this video please like share and subscribe to our channel. And अगर आपको और किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए, हम कोशिश करेंगे कि उस वीडियो पे मतलब उस टॉपिक पे भी आपको वीडियो प्रोवाइड कराई जा सके। So that's all from this video. Please like share and subscribe to our channel and thank follow us on Telegram for PDF and For P D F if you want comment us in the comment box. Comment box में कमेंट करके बताइए कि आपको pdf चाहिए तो हम आपको pdf भी प्रोवाइड कर देंगे। बाकी और अपडेट्स के लिए हमें टेलीग्राम पे और Instagram पे ज़रूर फॉलो करें। Thank you so much guys.